Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह और शांति मिले। एक मदर थी, एक माँ थी जो अफ्रीकन थी और ऐसे देश में रहती थी, मैं सोचता हूँ शायद साउथ अफ्रीका हो, जहाँ पर पश्चिमी लोग भी रहते हैं, यानी गोरी खाल के लोग। तो ये माँ किचन में काम कर रही थी और इसका छोटा बच्चा, उसने देखा कि जो आटे का बैरल था, आटे का कनस्तर था, उसमें अपना मुँह डाले हुए था और मुँह पूरा आटे से उसने सफेद करके रखा था। तो माँ ने पूछा कि बेटे क्या कर रहा है ये तू, इस प्रकार से आटा क्यों खराब कर रहा है? तो बेटे ने कहा कि नहीं मम्मी, मैं जब स्कूल जाता हूं तो ये जो वाइट बॉयज है, गोरे गोरे बच्चे हैं, वो मेरी खाल का मजाक बनाते हैं, वो मुझे निगर निगर यानी नीग्रो कहते हैं, जो आज के दिन में एक अपराध होता है, कानूनी अपराध, अगर पश्चिमी देश में किसी को नीग्रो कह दे तो। तो ये कुछ समय पहले की बात है। तो को, तो वो कह रहा था अपनी माँ से कि मुझे नीग्रो नीग्रो कहते हैं और मुझे अच्छा नहीं लगता है, तो मैं आज अपने चेहरे को सफेद बना रहा हूं उस आटे से। तो उसकी माँ ये सुन के बहुत हंसने लगी और फिर उसको बिठाया, अपने आ, गोद में उसको बिठाया और कहा, देखो बेटे, ऐसा है कि जहां तक तेरी खाल का बात है, तेरी जो काली स्किन है ये बदलने की नहीं, क्योंकि ये एक तेरे सिस्टम में है। आज हमारी भाषा में हम कहेंगे ये डीएनए का एक गुण है उस व्यक्ति का। तो उसने कहा कि तेरी खाल चाहे काली रहे, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तुझे, लेकिन एक बात याद रखना, तेरे Prabhu Yishu मसीह ने अपना खून कलवरी के क्रूस पर बहा दिया ताकि तेरा दिल सफेद हो जाए। दिल काला रहना ये भयानक बात है, लेकिन तेरे प्रभु ने <clears throat> तेरे लिए अपना पवित्र लहू बहाया ताकि तेरा दिल श्वेत हो जाए। और कहा कि देख बेटे, सबसे ज्यादा जरूरी ये बात है कि चाहे खाल काली हो लेकिन दिल श्वेत हो, सफेद हो।
ये इससे बहुत बेहतर है कि खाल गोरी हो और दिल काला और घिनौना हो। तो इसलिए तू आटे से सिर्फ़ अपने आप को व्हाइट वॉश कर सकता है, लेकिन सिर्फ़ Yishu का लहू तेरे दिल को श्वेत कर सकता है। तो इसलिए व्हाइट वॉश की चिंता ना कर, परंतु अपने प्रभु का आभारी हो, जिसने तुझे श्वेत करने के लिए, तेरे हृदय को श्वेत करने के लिए, तेरे अंदरूनी जीवन को श्वेत करने के लिए अपना पवित्र लहू कलवरी के क्रूस पर बहा दिया। देखिए, आज के दिन में इसको रेसिज्म कहते हैं, या हमारी भाषा में इसको हम जात पात कहते हैं। और कहीं ना कहीं ये पूरी दुनिया में किसी एक रूप या दूसरे रूप में एग्जिस्ट करता है। और ये परमेश्वर की ओर से नहीं है, ये मनुष्य ने अपनी तरफ़ से बनाया है। जब अपने घमंड में मनुष्य आ जाता है तो दूसरों को तुच्छ जानता है और फिर तरीके निकाल देता है उनको तुच्छ रखने के लिए, उनको नीचा दिखाने के लिए, है ना। लिखा है परमेश्वर के वचन में, उसने एक ही मूल से मनुष्य की सब जातियाँ सारी पृथ्वी पर रहने के लिए बनाई है, एक ही मूल से, और उनके ठहराए हुए समय और निवास के सिवानों को इसलिए बांधा है। परमेश्वर ने मनुष्य को एक ही मूल से, यानी एक ही प्रकार के, चाहे ब्लड ग्रुप अलग हो, लेकिन एक ही प्रकार के खून से बनाया है, यानी एक प्रकार का खून ही सब लोगों में पाया जाता है। सब मनुष्यों का, किसी भी खाल का रंग क्यों ना हो, उसका खून लाल ही होता है, है ना। इसलिए एक व्यक्ति का खून अगर ब्लड ग्रुप सेम हो तो दूसरे को लग सकता है, चढ़ सकता है और कई जानें बचती है। इसलिए ब्लड बैंक्स होते हैं, है ना। तो इसलिए मनुष्य को इस बात की चिंता होनी चाहिए कि मेरा बाहरी रूप कैसा है ये नहीं, परंतु मेरा अंदरूनी रूप कैसा है। क्या मेरा जीवन, मेरा हृदय परमेश्वर की दृष्टि में प्रसन्न योग है कि नहीं? देखो, लिखा है, शैमुएल एक परमेश्वर का दास था और प्रभु से कहता है, परंतु यहोवा परमेश्वर ने शमूएल से कहा, ना तो उसके रूप पर दृष्टि कर और ना उसके डील की ऊंचाई पर, क्योंकि मैंने उसे अयोग्य जाना है। क्योंकि यहोवा परमेश्वर का देखना मनुष्य का सा नहीं है। मनुष्य तो बाहर का रूप देखता है, परंतु यहोवा परमेश्वर की दृष्टि मन पर रहती है। एक दूसरा हिस्सा कहता है, यहोवा परमेश्वर कहता है, आओ हम आपस में वाद विवाद करें। तुम्हारे पाप चाहे लाल रंग के हो तो भी हीम के नाई उजले हो जाएँगे, और चाहे अर्गवानी रंग के हो तो भी वे ऊन के समान श्वेत हो जाएँगे। और जैसे उस मां ने कहा अपने बेटे को, वचन बताता है कि उसके पुत्र Yishu का लहू हमें सब पापों से शुद्ध करता है। परमेश्वर के पुत्र Yishu मसीह का लहू हमें सब पापों से शुद्ध करता है, है ना? इसलिए आपको अपने आप को देखना है, क्या आप बाहर से अपने अच्छे चेहरे से, धार्मिक कामों से, धर्म कर्म के कामों से अपने आप को अच्छा दिखाते हैं, वाइट वॉश करते हैं, वो नहीं चलेगा। है ना? सिर्फ Prabhu Yishu है जिसने हमारे लिए अपनी जान कलवरी के क्रूस पर दी और जो तीसरे दिन जी उठा, उसी का लहू हमारे अंदरूनी मनुष्य को, हमारे हृदय को अपने लहू से पवित्र कर सकता है। इसलिए आज उससे प्रार्थना कीजिए, सच्चा पश्चाताप कीजिए। और Prabhu Yishu ने पूरे जगत से प्रेम किया, उसने पूरे जगत के लिए अपने प्राण दिए। यदि आप इस जगत में हैं तो आपको भी प्रेम किया और आपके लिए अपनी जान दी। चाहे कितना गिरा हुआ जीवन आपका क्यों ना हो, Prabhu Yishu फिर भी आपसे प्रेम करता है, क्योंकि आपका सृष्टि करता है। परमेश्वर आपको आशीष दे।